वल्कम दोस्तों मैं आजाज आपका स्वाधत करता हूँ टेक्न टॉक के नए विडियो में आज का हमारा वीडियो टेक्क निउस के बारे में सबसे पहली न्यूज है शाओमी मि6 के बारे में रूमर रही है कि शाओमी अपना MI6 डिवाइस इंडिया में लाउंच नहीं करेगी और मैं बिल्कुल चाहता हूँ कि एक रूमर ही हो और सच ना हो और हम इंडियोंस को MI6 यूज करने को मिले जिसमें और स्नैप्ड़ागन 835 जिसमें 6GB RAM के साथ हमें मिलेगा अगली न्यूज है दोस्तो एपल की तरफ से एपल एक नया पेटेंट फाइल किया है जिसमें एपल अपने नए आइपोन को वाई-पाई के थूरू वाई-पाई रेडियो फ्रिक्वेंसी के थूरू चार्ज कर पाएगा जो बहुत ही इं अपने चने मिलके एक एंड्रोइड एप लांच किया है रोड सेफटी के लिए इसके फीचर को जिस तरह है कि आप इस डिवाइस को जब आपका डिवाइस में जब आप इस एप को यूज करेंगे और आपके वहिकल की स्पीड दस किलोमेटर या उससे जादा होगी तो यह आपके नोटिफिकेशन को समस की और कॉल की साउंड को डिसेबल कर देगा ताकि आपको डिस्ट्रेक्शन नहीं हो ड्राइविंग के दौरान साथ ही साथ इसमें आपको रोड से टेप्स और जो रोड के आपको फाइन होंगी उसकी इंफॉमेशन भी दी जाएगी और एक इंट्रेसिंग फीचर यह भी आपको मिलेगा कि आपको एक्सिडेंट डिटेक्टर मीन से अगर आप खुदाना खास्ता उपरवाला ना करेंगा आपके एक्सिडेंट होता है तो उसको डिटेक्ट करेगा इसमें अगर आपकी स्पीड अगर सदनली ड्रॉप होगी तो डि इसमें मिलेगा और साथ ही साथ वायलेस चार्जिंग यूवी जैसे हमने आपको पहले बताया शाओमी ने नहीं स्मार्ट वाच लांच किया वी लूप है 3S स्मार्ट वाच और जो तक्रीबन चाइना में जिसकी कीमत 539 यॉउन तक्रीबन इंदुस्तान के 5,000 रुपे के और साथ ही साथ इसके फीचर होंगे तकरीबन आपको तीस दिन तक की बैटरी लाइफ मिलेगी 1.28 इंचिस का डिस्पले मिलेगा विद प्रो निंग गोरिला ग्लास 3 एक्टिविडी ट्रैकर हार्ट रेट मॉनिटर भी आपको मिलेगा और जो सबसी उनिक फीचर मुझे ल जैन एड्मायर मैटल फून लांच किया है पांच हजार साथ सो पचास रुपे की कीमत है इसमें आपको 1.3 GHz का प्रोसेसर मिलेगा किस कंपनी का अभी तक कुछ नहीं पता सामने और पीछे दोनों साइट फ्रंट और बैक में आपको 5 Megapixel camera with flash मिल रहा है इसमें और साथ मे इसमेच की बैटरी मिलेगी यह फोन 4G LTE सपोर्ट के साथ आएगा और इसमें एक जीबी की रैम और सोला जीबी की स्टोरिज और एंड्रोइड 6.0 होगा अगर एक इससे बैटर फोन में आपको रेक्यमेंड करूंगा कि आप शाओमी का रेड्मी 4A ले कुछ तकरीब हजा अगली न्यूस है दोस्तों गूगल की तरफ से गूगल की जो पिक्सल डिवाइस है उन्हें सपोर्ट मिलेगा तकरीबन 2018 तक नए Android OS तक का जो भी नए Android के रिलीज आएंगे और 2019 तक उनको मिलेगा सपोर्ट सिक्योरिटी पैचिस किया और इसके आगे का सपोर्ट मिलना अगर शायद अगर आप लग्की वे आपको मिल भी सकता है मगर गूगल ने तो साफ कह दिया कि नहीं मिलेगा ब्लैक बैरी कीवन फोन दोस्तों यूस में प्रीबुकिंग शूरू होने वाला यूस और कैनिड़ा में तकरीबन अट्रा में से 2017 और स्का स्टेल शूरू होने अगली दोस्तों फिट विट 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 वाइंगल लेंस विट फ्लेश और बैक में 12 विट फ्लेश तीन जीबी विट रहम और बैटरी साढ़े तीन हवादार में लेगी आपको ब्लुटूट फोवट और यूसबी पोट चीबी होगा और शायद से इसकी अंदर आपको सेंसर और पास चारजिंग भी मिलने वाला है अगली दोस्तों फिटबिट की तरफ से फिटबिट फ्लैक्स टू यह डिवाइस दोस्तों यूएस में एक औरत के हाथ पे यह प्लोड हो चुका है और फिट बिट और उस औरत को सेकंड डिग्र का बना जो काफी पान फुल होता है और साथ इसाथ बिट को भी इसके बाद में इन फिट बिट ने कि एक कियों और साथ ही साथ वह यह बीक्लेम कर रहे के पिडिविट के जो डिवाइस जया वह सारे और सबसे विर्ट चीज मुझे इस इंसिदेंट में लगी दोस्तों वह यह है कि इस डिवाइस एक्सप्लोड विदाओ विदाओ गिविग एनि वार्निंग नोटिफिकेशन में अगर आपका आपका इपोन बहुत जाता है तो वहां पर आपको मैस्ट आपका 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 इन यूज की तरफ से है यह रिपोर्ट के वह लेडी शायद सिर्फ बैठी हुई थी किताप पड़ रही तो मैं परस्नली रेकमेंड करूंगा अगर आप फिट बिट लेना चाहते है तो इस फिट बिट फ्लैक्स टू बिलकुल मत लीजिए फिट बहुत जबर्दस कंपनी फिटनेस ट्रैकर के अंदर मगरी मैं परस्नली फिर भी आपको रेकमेंड करूंगा कि फिट बिट फ्लैक्स टू अप मत खरीदे पहले इसकी कुछ प्राइस भी कम हो गई अब सिब 6,000 रुपे का हो गया इंडिया में अगर फिर भी मिया रेकमेंडेशन वही आप मत दोस्तों यह वीडियो अगर आपके लिए अलफ रहा तो प्लीज इसे लाइक कीजिए कमेंड कीजिए शेयर कीजिए और यार हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए थाके और बेसे वीडियो ला सके और हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया Thank you.